हेलो दोस्तों, आइए आज हम प्रकाश के परावर्तन को देखते हैं। प्रकाश का परावर्तन प्रकाश किरणों का एक माध्यम से आकर किसी चिकनी सतह से टकराकर उसी माध्यम में लौट जाने की जो घटना होती है, इसे ही प्रकाश का परावर्तन या reflection of light कहते हैं। तो आइए इसको देखते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं प्रकाश की किरणें आ रही हैं और एक बिंदु पर, चिकनी सतह के एक बिंदु पर टकराकर उसी माध्यम में, जैसे हवा से आकर कांच पे टकरा रहा है और उसी माध्यम में वापस लौटते हुए आपको दिखाई दे रहा है। तो इसी घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। जो प्रकाश सोर्स से निकल रहा है ये आपतित किरण या इंसिडेंट रे कहलाता है और जो टकराकर वापस जाता है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रेज। इसमें दो नियम होते हैं, जो आपतित किरण और परावर्तित किरण है उसके बीच में यदि हम लोग एक लंब खींच दें, परपेंडिकुलर बना दें, तो दोनों के एंगल जो होते हैं वो हमेशा ही बराबर होते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हम लाइट रेज को अलग-अलग एंगल से डाल रहे हैं, लेकिन रिफ्लेक्टेड जो किरणें आपको दिखाई दे रही हैं वो भी सेम एंगल से ही रिफ्लेक्टेड होती है। तो ये पहला नियम है। और दूसरा नियम होता है कि जो आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब जो है एक बिंदु पर होता है। आप देख पा रहे हैं एक ही बिंदु पर ये आपको दिखाई दे रहा है। तो ये होता है प्रकाश का परावर्तन।